धम्दा जन्पत इलाके ग्राम पंचायत दार गाउ में अतिक्रमन का एक अनूखा मामला सामने आया है गाउ के बिसाहिन बाई, महरीन बाई, थन्वारीन बाई के अलावा अमर्दास, रविदास, साहू सहीद, साथ ग्रामिनों ने पंचायत पर लिखिट शिकायत दर्श कराई थी कि परदीप हलवाई बुधन हलवाई ने खेट के सामने अतिक्रमन किया है, उसे हटाया जाए पंचायत के प्रतिवेदन पर तहसीलदार ने तो गरीब की अतिक्रमन हटा दिया पर गाओं में बड़े पैमाने पर रसूखदार लोग अतिक्रमन किये हैं, वह कब हटेगा? पीडित परिवार के ने कुछ इस प्रकार अपनी प्रतिक्रिया समाचार एक्स्प्रेस के साथ साथ साझा किया और अपने परिवार के साथ हो रहे है अतिय चार के बारे में जानकारी भी दूसरा पेडित परिवार के सदस्य लोगों की मानिक तो ग्राम पंचायत के सरladıक्रमन किया है और डबल स्टोरी मकान बनाकर किराया में दे दिया है तत्ते सामने आया है तो यह जांच की विश्य है उपर बैठे आला दिकारियों को संग्यान में लेना चाहिए तबी ग्राम पंचायत अतिक्रमन मुक्त हो सकेगा दमदा विकास कंड के ग्राम पंचायत दार गाओं में ग्रामीनों के शिकायत पर तैसील दार ने एक अतिक्रमन तोड़ा लेकिन रसुकदार लोगों के अतिक्रमन पर पंचायत हाट डालने क्यों हिचकिचा रही है आखिर कब होगी इन पर कारवाई देखिए ये खास रिप मेरा ये जो माकान था 25-27 साल से लगभग है और इसे जाती दुसमानी के तोर पी निभाया गया है और इसको बीना मेरों को आदेज लिये भी है ना मतलब मेरों को यहां बुलाया भी ने गया मेरा माकान प्रसासन तोड़ दिया पुरा और मैं भी गरीबाद में हूँ और मे मेरे खिलाब जबरदस्ती एफाई यार दाज करवा के सरपन्ज सहाब और यह खेत वाला पीछे खेत वाला अमरदास मेरे साथी दूसमानी निभाया है वह भी अतिकरमन में रह रहे हैं उनका भी घर अतिकरमन में हैं और वह खुद जो सरकारी जमीन था उनको प्रदान में मिला गया था वह बेच खाकर खुद अतिकरमन में रह रहा है और मेरे खिलाब अतिकरमन का यह केस किया है और मैं यह चाहता हूं सरपंज भी अपना घर बनाया है उसमें अतिकरमन में करके घर बनाया उसको किराय पे दिया गया है और खुद अतिकरमन में दबल मंजिल का घ सर में बनाया है और खुद और रहा रहा है एड यह हम को तीन भाई एक परिवार सेद से आप हम लोग भी बहुत गरीब आदमी हैं, आप हमारा घर भी देख सकते हैं, और हमारा इंक्वारी करके मैं प्रसासन से निवेदन करता हूं कि मुझे न्याय दिया जाए। गराम धिवर, गराम दारगाओं के फूर्वा पंच, जिन्होंने इस मकाम के बारे में मैं जानता हूं कि इस मकाम आज 25-26 साल के बना हुआ है, और आज पास में और पूरी मकाम बना हुआ है, जिन्होंने नई तूटकर और बीना सुचना के टोरा है, यह बहुत नजाज माना जा रहा है लोग 17 पूरा फैमिली 17 होते हैं और इस छोटे से फैमिली मतलब घर में हम लोग सब साथ में रहने के लिए मजबूर हैं मैं हाथ पैर जोड़ी उनका मिन्नते की सरवंच साहब के पास सचीव के पास पंचायत में गई लेकिन इतना मैं बोली हाथ पाउजोडी उन मैं अपने कार्यकाल में तुम्हारा घर रहने ही नहीं दूनगा और आपसी दुस्मkim के वज़े से मेरा घर तोड़वा दिया गया हैं ल है जाससे जितने भी हैं सब कोई से में यह अन्रोथ करती हूं कि आप लोग मेरा साथ दे आप लोग मेरा सांथ दे और एक गरीब का मेरे चोटे चोटे बच्चों पर रहां खा करके मेरे को न्याय दिलाने की कोशिज करें JBD Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Rajgharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, century air condition, lush green lawns state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgharana and Jyoti Garden are JBD Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेश कोब रहे पाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल